खाना चाहे जैसा भी हो, खाने के साथ अगर चटनी मिल जाए तो खाने का स्वाद और बढ़ जाता है। तो आज मैं लेकर आई हूँ खट्टी मीठी चटपटी बहुत ही टेस्टी कच्चे आम और पुदीने की चटनी की recipe. बनाना बहुत ही आसान है और बिना किसी झंझट के दो मिनट में इस चटनी को हम बनाकर तैयार भी कर सकते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का आम लिया है। आम को मैंने छीलने के बाद इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है और लिया है दो कप के करीब ताज़े हरे पुदीना के पत्ते। पुदीना के पत्ते को मैंने डंठल से अलग कर लिया है और पानी से इसे अच्छे से साफ कर लिया है। चार लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले। स्वाद के अनुसार सादा नमक और थोड़ा सा काला नमक लिया है। मिठास के लिए थोड़ी सी चीनी और आधा चम्मच के करीब भुना हुआ जीरा लिया है। अब लेंगे हम एक मिक्सी का जार और इसमें एक एक करके एक ही साथ सारी चीज़ें डाल देंगे। गर्मियों के दिनों में हमें कच्चे आम और पुदीने से बनी हुई चीज़ें ज़रूर खानी चाहिए। ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि ये हमारे पेट को ठंडा रखता है और गर्मियों के दिनों में जो लू लगने का चांस रहता है उससे भी ये बचाता है। और कच्चे आम में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो ये हमारे इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। सारी चीज़ों को मिक्सी में डालने के बाद बिना पानी ऐड किए इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। खट्टी मीठी चटपटी चटनी बनकर तैयार है। इसे मैंने थोड़ा सा दरदरा ही पीसा है। आप एक बार इस तरीके से कच्चे आम और पुदीने की चटनी बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। recipe अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।